Hello cbse class 9 के मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में आप सभी बच्चों का स्वागत है। साइंस के आज के इस लेक्चर में आपको मैं Motion chapter, जो आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का चैप्टर नंबर 7 है, उस चैप्टर का पहला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं और पढ़ाने जा रहा हूं। ध्यान से वीडियो को एंड तक देखना। आपको मैंने इंट्रो लेक्चर में इस चैप्टर के सभी टॉपिक और सब टॉपिक के बारे में बता दिया था जो हमको पढ़ना था। तो आप उस लेक्चर को अगर देखोगे तो उसमें पहला टॉपिक यही मिलेगा, describing motion, और यही हम आज इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ठीक है। तो बच्चों, मोशन के बारे में हम क्या समझते हैं? एनसीईआरटी में अगर आप टेक्स्ट बुक उठाओगे तो मोशन के कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। बर्ड्स का उड़ना, बर्ड्स फ्लाई करते हैं तो ये भी एक तरीके का मोशन है। फिश स्विम करती हैं, मछलियां तैरती हैं, ये भी एक तरीके का मोशन है, है ना। कार हाईवे पे या सड़क पे चल रही है, ये भी एक मोशन है, है ना। हम जॉगिंग कर रहे हैं, ये भी एक मोशन है। प्लैनेट्स हो गए, वो सन के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, वो भी एक तरीके का मोशन है। और यहां तक कि हमारे नसों में खून बह रहा है, blood flows through veins and arteries, तो ये भी एक तरीके का मोशन है। तो अगर आपसे कोई मोशन के एग्जाम्पल पूछे तो आप ये एग्जाम्पल लिख सकते हो कि नहीं। इसके अलावा अपने इमेजिनेशन का यूज करके भी बहुत सारे एग्जाम्पल लिख सकते हैं, ठीक है। तो मोशन से क्या समझ में आया? अगर हम कह रहे हैं ये सारे मोशन के एग्जाम्पल हैं, तो इसका मतलब एक चीज क्लियर हो रही है कि मोशन में ऑब्जेक्ट क्या करता है, अपने पोजीशन को चेंज करता है। जैसे यहां बर्ड पेड़ पे बैठी थी, ठीक है, ये उसकी पोजीशन थी, और जब वो उड़ने लगी तो वो हवा में आ गई, यानी उसका पोजीशन अब चेंज हो गया। पहले वो ट्री पे थी, अब वो एयर में कई मीटर ऊपर है, यानी कि पोजीशन का चेंज होना, किसी ऑब्जेक्ट के पोजीशन का चेंज होना टाइम के साथ, यही तो मोशन है। बात समझ में आई? तो बस वही चीज कही गई है कि we often perceive an object to be in motion when its position changes with time. तो मोशन के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि हम कैसे पहचानेंगे कि कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है। जैसे आपने कहा कि ये मैन वॉक कर रहा है, तो वॉक कर रहा है इसका मतलब ये मोशन में है, ठीक है। अब वॉक करने से इसकी पोजीशन चेंज होगी? हाँ होगी। स्टार्टिंग में ये यहां रहा होगा, इसकी पोजीशन ए थी, लेकिन कुछ टाइम के बाद ये अब पोजीशन बी पर आ गया और अब आपको ये यहां दिख रहा है।
ठीक है। तो टाइम के साथ इस ऑब्जेक्ट की, ऑब्जेक्ट कौन है? मैन, इंसान, उसकी पोजीशन क्या हो गई? ए से बी चेंज हुई। तो हम कहेंगे कि ये पर्सन क्या है? मोशन में है, क्योंकि टाइम के साथ इस पर्सन की क्या चेंज हुई? पोजीशन चेंज हुई। पोजीशन को आप ए या बी कह लीजिए, पोजीशन को आप स्कूल से घर कह लीजिए, या स्कूल से हॉस्पिटल कह लीजिए, या घर से हॉस्पिटल कह लीजिए, कुछ भी पोजीशन हो सकता है, है कि नहीं? तो दिमाग में ये फिट करना है, मोशन का मतलब कोई ऑब्जेक्ट अपने पोजीशन को टाइम के साथ क्या कर रही है? चेंज कर रही है। जैसे आप घर में थे, स्कूल जाने के लिए रेडी हुए, ठीक है, अब घर से आप कहाँ गए? स्कूल गए बस के थ्रू या साइकिल चला के गए, तो आपकी पोजीशन इस घर से स्कूल चेंज हुई कि नहीं? और टाइम के साथ पंद्रह मिनट, आधा घंटा, एक घंटा लगा होगा कि नहीं? तो एक घंटे में, आधे घंटे में आपकी पोजीशन घर से स्कूल, और फिर शाम को घर से, स्कूल से वापस घर, तो पोजीशन चेंज हुई टाइम के साथ, तो इसका मतलब आपने क्या किया? मोशन। और जब मोशन करते हैं तो पोजीशन चेंज होगी ही। बात क्लियर हो गई? चलिए आगे चलते हैं। However, there are situation when the motion is inferred through indirect evidences. कई बार हमको जो मोशन है वो इनडायरेक्ट एविडेंस से पता चलता है। मतलब सर कहना क्या चाहते हो? मेरी बात सुनो। जैसे हवा बह रही है, एयर फ्लो, हवा तो दिखाई नहीं देती, तो जब कोई चीज दिखाई ही नहीं दे रही है तो वो कैसे पता लगाएंगे कि उसकी पोजीशन चेंज हो रही है? नहीं लग पाएगा पता। तो फिर हम कैसे बोल रहे हैं कि एयर मोशन में है? तो हम इनडायरेक्ट एविडेंस यानी कि कुछ दूसरे इशारों से समझते हैं कि हवा मोशन में है, हवा बह रही है। जैसे कि हवा चलती है तो धूल के पार्टिकल्स जो हैं वो क्या होते हैं, उड़ते हैं कि नहीं? आपने देखा होगा जब भी हवा चलती है धूल मिट्टी को उड़ा के ले जाती है, तो हम वो देखकर बता देते हैं अरे हवा मोशन में है, हवा चल रही है। या आपने देखा होगा कि जो पत्तियां हैं या पेड़ की जो शाखाएं, ब्रांचेस हैं, वो हिलने लगती हैं, और पत्तियां और पेड़ के शाखाएं हिलने लगती हैं, ब्रांच और लीव्स हिलने लगती हैं, मूवमेंट करती हैं, तो हम कहते हैं हवा चल रही है। जैसे यहाँ घास का मैदान है, हवा चली तो घास में मूवमेंट हुई, तो घास तो आपको दिखाई दे रही है, घास देखकर आपने बता दिया कि हवा मूव कर रही है, यानी हवा मोशन में है। तो घास ने एविडेंस दिया, सबूत दिया, किसका? हवा के मोशन का। तो होता है ऐसा, क्लियर? कई बार ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई देता, लेकिन ऑब्जेक्ट के अगल बगल की चीजें इशारा कर देती हैं कि देखो ऑब्जेक्ट मोशन में है, ठीक है। हाँ सर, बहुत बढ़िया। अब मोशन कई टाइप का हो सकता है। जैसे आपने देखा होगा ट्रेन, ट्रेन एक सीधे स्ट्रेट पाथ पर, ट्रैक पर दौड़ती है, है ना। साइकिल है, सीधी रोड पे जा रही है, आप सीधे सीधे वॉक कर रहे हो, ये सारे मोशन होते हैं स्ट्रेट लाइन। कैसे मोशन होते हैं बच्चों? स्ट्रेट लाइन होते हैं। वहीं कुछ मोशन सर्कुलर होते हैं, जैसे घड़ी, घड़ी एक सर्कुलर पाथ पे क्या कर रही है, रोटे मूव हो रही है, है ना। तो ये मोशन कैसा हो गया? सर्कुलर मोशन हो गया। लेकिन जब आप साइकिल चला रहे हो तो साइकिल चलाते समय आपका टायर, आपके साइकिल का जो टायर है वो गोल गोल भी घूम रहा है और सीधे भी जा रहा है, आगे भी जा रहा है। तो ऐसे मोशन को हम कहते हैं रोटेशन। तो मोशन के कई वैरायटी, कई टाइप्स हो सकते हैं, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन मोशन हो गया जब हम सीधी पाथ पे जाते हैं, ये सर्कुलर मोशन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट रोटेशनल मोशन हो गया। अब आप कहोगे सर सर्कुलर और रोटेशनल तो एक ही चीज है। रोटेशनल सर्कुलर मोशन में चीज अपने पोजीशन पे ही सर्कुलर पाथ पे रोटेट करती है, लेकिन रोटेशनल मोशन में वो घूम भी रही है सर्कुलर पाथ पे और आगे भी जा रही है। जैसे ये सर्कुलर है लेकिन ये रोटेशनल है, घूम भी रही है आगे भी जा रही है। और कई जगह वाइब्रेशन मोशन भी आपको देखने को मिलता है, जैसे यहां देख पा रहे हैं, है ना। बैंड में आपने देखा होगा, बैंड में ये इंस्ट्रूमेंट यूज होता है। अब इस पे स्टिक से मारा गया तो देखिए कैसे वाइब्रेट कर रहा है। हमारे स्कूल में ट्यूनिंग फॉर्क होता है, अगर आप पता करोगे ट्यूनिंग फॉर्क को, रबर बैंड को खींच कर छोड़ दो, प्लग करके छोड़ दो, तो रबर बैंड भी क्या करता है, वाइब्रेट करता है, है ना। तो ये मोशन वाइब्रेटरी मोशन कहलाते हैं। तो आपको मोशन के कितने वैरायटी, कितने टाइप यहाँ एनसीईआरटी में दिए गए हैं क्लास 9th की। तो एक दिया है स्ट्रेट लाइन मोशन, एक टाइप है सर्कुलर मोशन, एक है रोटेशनल मोशन और एक है वाइब्रेशनल मोशन यानी वाइब्रेशन, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब हो सकता है कि एक ही ऑब्जेक्ट में, एक ही ऑब्जेक्ट में इन कई मोशन का कॉम्बिनेशन प्रेजेंट हो। There may be chances situation involving a combination of these, involving a combination of these. समझ में आया? यानी ऑब्जेक्ट में स्ट्रेट लाइन मोशन भी हो रहा है और सर्कुलर मोशन भी होता है, जैसे कि रोटेशनल मोशन। ऑब्जेक्ट में हो सकता है कि वाइब्रेशन भी हो रहा है और वो सर्कुलर मोशन भी कर रही हो, तो दोनों का कॉम्बिनेशन या तीन का कॉम्बिनेशन भी पॉसिबल है, या तो सिर्फ एक एक मोशन का वैरायटी प्रेजेंट होगा ऑब्जेक्ट में, ठीक है। यानी एक ही ऑब्जेक्ट में हो सकता है केवल सर्कुलर पाथ मोशन हो, या ये भी हो सकता है कि ऑब्जेक्ट में स्ट्रेट लाइन मोशन और सर्कुलर पाथ मोशन दोनों प्रेजेंट हो।
ठीक है, वही चीज यहाँ लिखी है, कॉम्बिनेशन ऑफ these. ठीक है, आगे चलते हैं, बहुत बढ़िया। In this chapter we shall first learn to describe the position of object along a straight line. अब इतने टाइप्स ऑफ मोशन आपको बता दिया मैंने। अब इस चैप्टर में हमको खास तौर से किस मोशन के बारे में ज्यादा अच्छे से पढ़ना है, वो है ये स्ट्रेट लाइन मोशन। ठीक है, पढ़े, चलिए आगे पढ़ते हैं स्ट्रेट लाइन मोशन। अब मोशन को पढ़ने के लिए मैंने क्या बताया था, मोशन का मतलब ऑब्जेक्ट का जो पोजीशन हो रहा है वो चेंज हो रहा है। अब पोजीशन को कैसे समझाएं, तो पोजीशन को समझाने के लिए हमें जरूरत पड़ती है रेफरेंस पॉइंट की। जैसे ये रेलवे स्टेशन है और रेलवे स्टेशन से मैंने कहा कि दो किलोमीटर नॉर्थ में आपका स्कूल है, तो मैंने डिस्टेंस बताया किसका, स्कूल का। कहां से बताया, रेलवे स्टेशन से। तो रेलवे स्टेशन मेरे लिए क्या हो गया, रेफरेंस पॉइंट हो गया, है ना। हम इसके कंपैरिजन में बता रहे हैं ना। हो सकता है कि आपके घर से ये स्कूल दस किलोमीटर हो, तो आपका घर क्या हो गया, रेफरेंस पॉइंट, और आपके घर यानी रेफरेंस पॉइंट से स्कूल का डिस्टेंस दस किलोमीटर। लेकिन अगर मैं रेफरेंस पॉइंट रेलवे स्टेशन ले लूं तो आपका डिस्टेंस हो गया टू किलोमीटर। यानी डिस्टेंस जो है वो इस बात पे मैटर करता है कि आप डिस्टेंस कहां से मेजर कर रहे हो। तो वो चीज, वो जो चीज है ना कहां, उसी को कह रहे हैं रेफरेंस पॉइंट। हम यहां से मेजर कर रहे हैं तो दो किलोमीटर है, रेफरेंस पॉइंट बदल देंगे तो डिस्टेंस भी बदल जाएगा। बात समझ में आ गई? तो वही लिखा है, we describe the location of object by specifying a reference point. Reference point का यूज करके हम किसी ऑब्जेक्ट का लोकेशन बताते हैं। आपने सुना होगा कि कोई आपके घर आना चाहता है, वो आपका घर नहीं देखा है, तो पता करता है ना भैया आपका घर कहाँ है, तो आप बोलते हो वो जो ट्रांसफार्मर है ना उससे चार घर छोड़कर, यानी कि ट्रांसफार्मर रेफरेंस पॉइंट हो गया। फिर वहां से चा, जो चार घर छोड़कर है ना, यानी पांचवा जो घर है वो मेरा है। तो रेफरेंस पॉइंट हम बताते हैं कि नहीं, यही है आपका रेफरेंस पॉइंट। तो मोशन के लिए जरूरी है कि ऑब्जेक्ट अपने पोजीशन को चेंज करे, और पोजीशन का पता या पोजीशन जो है उसकी डिस्टेंस कैसे लगाएंगे, रेफरेंस पॉइंट का यूज करके हम डिस्टेंस पता लगाते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई? ठीक है, अब देखो, we have specified the position of school with respect to railway station. जैसे इस एग्जांपल में हमने स्कूल का जो लोकेशन है वो रेलवे स्टेशन के रेस्पेक्ट में बताया है। ठीक है, तो हमारा रेलवे स्टेशन क्या हो गया, रेफरेंस पॉइंट हो गया, जैसा कि अभी हम डिस्कस कर रहे थे।
लेकिन we could have also chosen other reference point. हम तो कोई रेलवे स्टेशन के अलावा कोई दूसरा रेफरेंस पॉइंट भी चूज कर सकते हैं। हाँ, कर सकते हैं। तो अगर हम चेंज कर देंगे अपना रेफरेंस पॉइंट और रेलवे स्टेशन की जगह किसी दूसरे पॉइंट को अपना रेफरेंस पॉइंट ले लेंगे तो हमारा जो डिस्टेंस है स्कूल का, क्या वो सेम रहेगा? नहीं, हो सकता है बदल जाए। Therefore to describe the position of object we need to specify a reference point called origin. और इसी रेफरेंस पॉइंट को ही हम क्या कहते हैं? ओरिजिन कहते हैं। तो यानी कि स्कूल की जो डिस्टेंस है 2 किलोमीटर, वो कहाँ से है? रेलवे स्टेशन से। तो रेलवे स्टेशन क्या हो गया? रेफरेंस पॉइंट। और रेफरेंस पॉइंट को ही हम क्या कह देंगे? ओरिजिन। तो हम ऐसे अगर बनाएंगे ना, तो ये ऐसे बनाएंगे कि ओरिजिन से स्कूल 2 किलोमीटर दूर है। बात समझ में आ गई? हाँ, ओरिजिन रेफरेंस पॉइंट एक ही चीज है। अब बात करते हैं motion along a straight line. जैसा कि मैंने बताया था कि इस चैप्टर में हम किस टाइप के मोशन की खास स्टडी करेंगे, खास तौर से चर्चा करेंगे, वो है मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन। यानी कि जब सीधे पाथ पर, सीधे एकदम स्ट्रेट डायरेक्शन में कोई चीज मूव करे, अपने पोजीशन को चेंज करे, तो ऐसे मोशन को स्ट्रेट लाइन मोशन कहेंगे, है ना। जैसे कि ये ट्रेन, बुलेट ट्रेन, इंडिया में बुलेट ट्रेन आने वाली है, है ना, मोदी जी लाएंगे, बुलेट ट्रेन में हमको बैठाएंगे, तो बुलेट ट्रेन सीधी ही तो चलेगी। तो ये कैसा एग्जाम्पल हो गया? Motion in a straight line हो गया। और क्या बुलेट ट्रेन क्या अभी जो ट्रेनें चल रही हैं वो भी तो सीधी चल रही हैं, है ना। कुछ जगहों पे जो ट्रैक है वो मुड़ जाता है हल्का सा, लेकिन मोस्टली वो सीधा ही रहता है। तो ये स्ट्रेट लाइन मोशन का एग्जाम्पल है। अब स्ट्रेट लाइन मोशन में हमको दो चीजों पर खास तौर से गौर करना है। एक होता है डिस्प्लेसमेंट और एक होता है डिस्टेंस। इन दोनों का फर्क समझना है। डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस क्या होता है, इसका फर्क समझना है, ठीक है। अब पहला फर्क यह है, देखो डिस्प्लेसमेंट भी एक टाइप का डिस्टेंस ही है, तो फिर तो इसका नाम अलग क्यों पड़ा? जैसे मैं भी इंसान हूं लेकिन मेरा नाम कुछ और है, हूं इंसान लेकिन नाम कुछ और रख दिया गया। उसी तरह डिस्प्लेसमेंट भी डिस्टेंस ही है लेकिन इसका नाम बदल के डिस्प्लेसमेंट रख दिया गया। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ स्पेशल है, कुछ अलग है। और अलग क्या है? अलग ये है कि डिस्प्लेसमेंट होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, सबसे छोटी distance, shortest distance between any two points.
any two points, किसी भी दो पॉइंट्स के बीच का जो सबसे छोटा डिस्टेंस होता है उसे ही हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। तो यानी कि जब डिस्प्लेसमेंट की बात होगी तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस की बात हो रही है, और अगर ये वाले डिस्टेंस की बात हो रही है इसका मतलब शॉर्टेस्ट के अलावा जो उससे बड़ी जो डिस्टेंस है उसकी बात हो रही है। अब इसको समझाता हूं एक डायग्राम से। जैसे ये आपका ओरिजिन है, रेफरेंस पॉइंट ए, और आप ए से दो तरीके से बी पर पहुंचे। ए से बी गए, आपका जो मोशन हुआ वो कहां से कहां हुआ, ए टू बी, लेकिन इसके दो रास्ते से। ए का रास्ता पहले आप ऐसे गए, है ना, पहले आप इस रास्ते से गए और थकता आखिर में बी पहुंचे, ठीक है, ये पहला मोशन। क्लियर, एग्री कर रहे हैं? हाँ। और दूसरा आपका दिमाग आया, अरे यार इतने दूरी पे क्यों जाएं, ऐसा करते हैं, ऐसा चलते हैं एकदम सीधे सीधे कि कम समय में और कम डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़े, कम चलना पड़े और सीधे बी पर पहुंच जाए। तो आपने ए से ठीक सीधे बी की तरफ चलना शुरू किया और बी पर पहुंच गए। ये आपका सेकंड रास्ता था, रूट था, है ना। अब आप ही बताइए कि ए से बी जाने पर का सबसे छोटा रास्ता कौन सा है, फर्स्ट वाला कि सेकंड वाला? तो आप कहोगे सर सेकंड वाला। और सबसे छोटे रास्ते को, डिस्टेंस को ही क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट। यानी कि ये ये जो रास्ता है ये डिस्प्लेसमेंट है, और इसको छोड़कर कोई भी दूसरे रास्ते से जाएंगे तो वो रास्ता लंबा ही पड़ेगा, आपको ज्यादा चलना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा डिस्टेंस। जैसे कि मेरे के इस केस में ये वाला जो मतलब डिस्टेंस है इसे हम डिस्टेंस ही कहेंगे, मतलब ये जो आपने चला ये डिस्टेंस है, लेकिन ये जो सीधे एकदम गए, एकदम सीधे, ये सबसे छोटी दूरी है और इसी को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। तो अब फर्क समझ में आया? मैं तो चाहूं तो ऐसे भी जा सकता था। कैसे सर? मैं चाहूं तो ऐसे भी जा सकता था, ये गया, ये गया और ऐसे घूमकर फिर गया। अब आप ही बताओ कि अगर मैं इस रास्ते से जाऊंगा तो क्या ये सबसे छोटी दूरी है? नहीं, क्योंकि सबसे छोटी दूरी एक ही होती है और वो तभी होती है जब हम किसी एक पॉइंट से बिल्कुल सीधे दूसरे पॉइंट तक जाएं, और उसे ही डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। तो डिस्प्लेसमेंट का केवल एक ही कंडीशन है, शॉर्टेस्ट, और शॉर्टेस्ट दूरी एक ही हो सकती है, बहुत सारी नहीं हो सकती। तो ये भी डिस्टेंस है, ये भी डिस्टेंस है, डिस्प्लेसमेंट केवल ये है। अगर मैं ऐसे जाऊं तो आप बताना, अगर मैं ऐसे गया, ऐसे ऐसे गया, और बी तक गया। तो क्या ये रास्ता, ये मोशन में जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट है कि डिस्टेंस है? तो आप कहोगे सर ये तो डिस्टेंस है क्योंकि लंबा रास्ता है, डिस्प्लेसमेंट नहीं है। अब फर्क समझ में आ गया? जी हाँ। तो दो चीजें होती हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को कहते हैं और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमेशा बिल्कुल सीधे जाने पर रास्ता जो होता है वही शॉर्टेस्ट होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई? ठीक है, अब देखिए, अब तीन कंडीशन पॉसिबल है। अगर मैं ए से बी गया, है ना, मैं ए से बी गया, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे गया, तो तीन कंडीशन पॉसिबल है। इसमें से कौन सी कंडीशन हो सकती है सही है, कौन सी कंडीशन हमेशा गलत होगी, आइए देख लेते हैं। तो इसमें जो पहली कंडीशन है वो हमेशा सही हो सकती है। ठीक है, हो सकता है कि डिस्टेंस बड़ा हो डिस्प्लेसमेंट से, हाँ ये पॉसिबल है। क्या डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हो सकते हैं? हाँ, ये भी पॉसिबिलिटी है कि दोनों बराबर हो सकते हैं। लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि डिस्टेंस कम हो जाए और डिस्प्लेसमेंट ज्यादा हो जाए, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट को कह ही रहे हैं हम, हमने कहा ही है कि शॉर्टेस्ट मतलब सबसे छोटा, तो जो सबसे छोटा है वो बाकियों से बड़ा कैसे हो जाएगा? तो ये कंडीशन कभी भी पॉसिबल नहीं है। अब मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूं कि कैसे ये दोनों सही है और कैसे ये गलत है। ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू, ऐसे नहीं समझेंगे। ठीक है, अब आपके एनसीईआरटी में ये एक स्केल दिया हुआ है एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक में, उठा के देख लेना। ठीक है, तो अब मैं पहला एग्जाम्पल देख लेता हूं कि क्या लिखा है, डिस्टेंस बड़ा है और डिस्प्लेसमेंट छोटा है। ठीक है, आइए देखते हैं। अब आपका जो ओरिजिन है वो ये है ओ। ठीक है, तो आप कहां से कहां गए? आप गए ओ से, आप ओ से बी गए, ठीक है, टिंग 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 टिंग, और फिर बी से वापस सी पर आ गए। ठीक है, आप ऐसे गए बी पर और बी से वापस सी पर आ गए। ठीक है, ये सारी जो डिस्टेंस है वो किलोमीटर में, और गैप आप देख ही रहे हो, जीरो से फाइव, फाइव से टेन, टेन से फिफ्टीन, तो डिफरेंस कितने का है? तो आप कहोगे साफ साफ डिफरेंस फाइव किलोमीटर का है। ठीक है, अब मैं आपसे पूछता हूं कि जरा बताओ डिस्टेंस कितना है, कितना ट्रेवल किए? तो आप कहोगे सर जीरो से बी गए, तो जीरो, ओ से बी गए तो ओ पर जीरो किलोमीटर, बी पर थर्टी फाइव किलोमीटर है ना, तो हम कितना चले, थर्टी फाइव किलोमीटर चले। फिर वापस बी से कहां पे आए, सी पॉइंट पर आए, तो थर्टी फाइव से थर्टी यानी पांच यहां और चलना पड़ा।
है ना, और 30 से 25 यानी 5 और चलना पड़ा। तो पहले O से B पर गए तो 35 चले और फिर एक्स्ट्रा 5 और 5 यानी एक्स्ट्रा 10 और चले, तो 35 प्लस 10 टोटल आपने डिस्टेंस कितना कवर किया, 45 किलोमीटर, है ना। अब आपकी फाइनल पोजीशन क्या हुई, तो अब आप कहोगे कि सर O तो मेरी इनिशियल पोजीशन थी, फाइनल पोजीशन मेरी C हो गई। अब इनिशियल और फाइनल पोजीशन मिल गए आपको। तो जैसे यहां इस वाले एग्जाम्पल में A आपका इनिशियल पॉइंट था, B आपका फाइनल पॉइंट था, उसी तरह अब यहां ये मेरा इनिशियल पॉइंट है, ये मेरा इनिशियल पॉइंट है और C पर फाइनल पॉइंट है। अब इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वही तो क्या होगा, शॉर्टेस्ट होगा, सबसे छोटा होगा और वही डिस्प्लेसमेंट होगा, ठीक है। तो अगर मुझे यहां से इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट पर बिल्कुल सीधे जाना हो तो बिल्कुल सीधे गए, सीधे गए, सीधे गए और पहुंच गए यहां, तो यही सबसे छोटी दूरी है और यही सबसे छोटी दूरी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को हम क्या कहेंगे, डिस्प्लेसमेंट। तो हमारा डिस्प्लेसमेंट कितना आया, हमारा डिस्प्लेसमेंट कितना आया, तो 0 से 25 यानी 25 किलोमीटर। तो कौन बड़ा है, तो आप कहोगे डिस्टेंस बड़ा है डिस्प्लेसमेंट से। तो यही तो हमने कहा था कि डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट से बड़ा हो सकता है। तो पहला सही साबित हो गया। अब आते हैं दूसरा, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हो सकते हैं क्या, आइए देखते हैं। इस बार हम देखते हैं, एग्जाम्पल कंडीशन लेते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है वो पोजीशन ओ से कहां गया, सी पर गया, ठीक है। तो वो यहां से चला और चलकर सी पर आ गया। तो इनिशियल पोजीशन क्या है, ओ, फाइनल पोजीशन क्या है, सी। तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो आप कहोगे डिस्टेंस तो वो 0 से 25 यानी 25 ट्रेवल किया किलोमीटर। अब क्या ये सबसे छोटी दूरी है? हाँ, क्योंकि बिल्कुल सीधे गए, तो यही सबसे छोटी दूरी क्या हो गई, डिस्प्लेसमेंट है। यानी यहां जो आपका डिस्टेंस है वो सबसे छोटा है और सबसे छोटे डिस्टेंस को ही डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। डिस्प्लेसमेंट भी 25 किलोमीटर हो गया, ठीक है। तो दोनों बराबर हुए कि नहीं, 25 25। तो यही तो साबित हो गया कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर हो सकते हैं, ये भी सही बात है। लेकिन डिस्टेंस छोटा हो जाए, डिस्प्लेसमेंट बड़ा हो जाए, ये कैसे पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है? नहीं, बिल्कुल नहीं पॉसिबल है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हमेशा सबसे छोटा होता है, शॉर्टेस्ट, ठीक है। अब इसको भी देख लेते हैं।
इस वाले एग्जाम्पल में, ठीक है। अब यहां मैं कंडीशन ले लेता हूं कि मैं ओ से कहां गया, ओ से ए गया और ए से वापस बी पर आ गया, ठीक है, क्लियर। तो ओ से ए गया यानी जीरो से 60 किलोमीटर और वापस बी पर आया, तो कितना और चला, पाँच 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 पाँच, यानी 20 पर 25, तो 60 और 60 और 25 यानी कि 85 किलोमीटर मैं ट्रेवल किया, है ना। डिस्टेंस 85 किलोमीटर हो गया। कैसे? अरे जी ओ से ए गए तो 60 किलोमीटर ट्रेवल किया, फिर ए से बी आए तो ये 5 किलोमीटर, ये 5, ये 5, ये 5, ये 5, तो 25 हुआ, तो 60 प्लस 25 किलोमीटर और चले तब बी पर आए, है ना। तो डिस्टेंस टोटल कितना ट्रेवल किया, 60 प्लस 25 यानी 85। लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, अब आपकी इनिशियल पोजीशन हो गई ओ, फाइनल पोजीशन हो गई बी, तो इसके बीच का जो डिस्टेंस है, सबसे छोटी दूरी, ये हो गया आपका डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ क्या है, डिस्प्लेसमेंट यहाँ 35 किलोमीटर है, यानी छोटा ही तो आया, कभी बड़ा आ सकता है? अरे या तो बराबर आएगा डिस्प्लेसमेंट या डिस्प्लेसमेंट छोटा आएगा। डिस्प्लेसमेंट कभी भी डिस्टेंस से बड़ा नहीं हो सकता, डिस्प्लेसमेंट कभी भी डिस्टेंस से बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट मतलब सबसे छोटी चीज, तो जो सबसे छोटी है ही, यानी उसको छोड़कर बाकी सब उससे बड़े हैं, तो फिर तो वो सबसे बड़ा कैसे हुआ? जैसे घर में कोई सबसे छोटा बच्चा है, बाकी लोग घर वाले उससे बड़े हैं, तो मैं ये कहूं कि जो छोटा बच्चा है वो घर वालों से बड़ा है, तो ये चीज गलत हो गई ना, वही, ठीक है। तो ये भी आपका कभी भी डिस्टेंस छोटा नहीं हो सकता और डिस्प्लेसमेंट कभी भी सबसे बड़ा नहीं हो सकता, यानी डिस्टेंस से ज्यादा नहीं हो सकता, बराबर हो सकता है या डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस से कम हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस से ज्यादा नहीं हो सकता। बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई, क्लियर। अब एक चीज और, magnitude of displacement during a motion can be zero but the distance covered is can never be zero. यानी कि डिस्टेंस कभी भी जीरो नहीं हो सकता, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है। कैसे सर, एग्जाम्पल से समझाइए। बिल्कुल समझाता हूं। ये आपका पोजीशन था, मान लेते हैं ए, ठीक है। अब आपने क्या किया, ए से चलना शुरू किया, ठीक है, आप ए से चलना शुरू किए ऐसे, ठीक है, क्लियर। तो आप ये कितना चले, ये दो, ये चार, ये चार, ये चार, ये सब किलोमीटर में, और ये दो किलोमीटर, ठीक है। अब मैं आपसे कहूं कि बताओ कि डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, तो आप कहोगे, आप कहोगे कि मैं यहां से चलना शुरू किया, दो किलोमीटर गया, फिर चार किलोमीटर, तो चार दो छः, छः चार किलोमीटर और दस, चार किलोमीटर और चौदह, फोर्टीन, और दो किलोमीटर और यानी सिक्सटीन। तो टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, सिक्सटीन किलोमीटर। लेकिन अब मैं आपसे पूछूं डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट बताओ, तो अब आप कहोगे कि डिस्प्लेसमेंट मतलब इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच का डिफरेंस। अब इनिशियल पॉइंट भी ए था, फाइनल पॉइंट भी ए है, यानी जहां से चले थे वहीं आ गए, तो फिर उनके बीच का डिफरेंस कितना हुआ, जीरो। और यही डिफरेंस क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट कितना आया, जीरो। यानी कि जब डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा तो डिस्टेंस भी जीरो हो जाए, ऐसा हो नहीं सकता। डिस्टेंस कभी भी जीरो नहीं हो सकता। हाँ, ये पॉसिबिलिटी है कि डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाए। मैं अगर ऐसे इस पॉइंट से चलकर मैं घूमकर इसी रास्ते पर वापस आ जाऊं, उसी पॉइंट पर वापस आ जाऊं, तो इनिशियल और फाइनल पोजीशन एक ही पॉइंट पर, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, जीरो। लेकिन डिस्टेंस तो कुछ ना कुछ होगा। आप यानी घर से चले, शहर भर घूमकर वापस घर पर आ गए, तो आपका डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, जीरो, क्योंकि जहां से चले थे वहीं आ गए। इनिशियल फाइनल पोजीशन एक ही पॉइंट पर है, एक ही जगह है, कहाँ, घर पे। तो डिफरेंस कितना हुआ, जीरो। तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, जीरो, है ना, क्योंकि डिस, डिस्प्लेसमेंट का मतलब शॉर्टेस्ट दूरी, और इसको मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच का डिफरेंस। तो अगर दोनों फाइनल पोजीशन एक ही जगह होगी तो डिफरेंस जीरो आएगा, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हुआ। लेकिन आप शहर भर घूमे तो कुछ ना कुछ तो डिस्टेंस चले होगे, तो डिस्टेंस तो जीरो हो नहीं सकता, लेकिन डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है। वही चीज लिखी गई है कि magnitude of displacement during a motion can be zero, but distance covered can never be zero. अकल में बैठा कि नहीं? हाँ बैठ गया होगा, ठीक है। अब आते हैं इस टॉपिक का सेकंड सब टॉपिक। तो हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट फर्क समझ लिया। अब यही पोजीशन डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट से क्या क्लियर हो रहा है, पोजीशन। और यही पोजीशन अगर टाइम के साथ चेंज होगी तो हम कहेंगे मोशन में।
अब मोशन यूनिफॉर्म भी हो सकता है, नॉन यूनिफॉर्म भी हो सकता है। अब यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म कैसे समझेंगे, एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले हम यूनिफॉर्म मोशन को क्लियर करते हैं। ये कार है, कार स्ट्रेट लाइन मोशन कर रही है। अब कार ने क्या किया, देखो टाइम इंटरवल हम देख रहे हैं तो दो सेकंड में उसने जीरो से फोर मीटर, ये हमारा ओरिजिन है, रेफरेंस पॉइंट, ये हमारा ओरिजिन है, पॉइंट ओ is origin, क्योंकि हम कुछ भी करेंगे डिस्टेंस मेजर करना है तो कोई ना कोई तो हमको रेफरेंस पॉइंट चाहिए, ओरिजिन चाहिए, तो ये हमारा ओरिजिन है। तो हमने क्या देखा, ओरिजिन पर हमारा डिस्टेंस जीरो ले लिया हमने। अब ये जीरो मीटर से फोर मीटर यानी चार मीटर कितने टाइम में ट्रेवल की, टू सेकेंड में। अगले दो सेकेंड में चार से आठ मीटर यानी अगेन फोर मीटर टू सेकेंड में। फिर आठ से बारह मीटर यानी अगेन फोर मीटर टू सेकेंड में। यानी आप क्या देख रहे हो, फिर बारह से सोलह यानी फोर मीटर अगेन टू सेकेंड में। तो आपका टाइम इंटरवल भी बराबर है और उस टाइम इंटरवल में कवर किया गया डिस्टेंस, डिस्टेंस कौन कवर कर रहा है, कार, वो भी सेम है। यहां भी चार मीटर, यहां भी चार मीटर, यानी दो सेकंड में चार मीटर चली कार, अगले दो सेकंड में भी चार मीटर, अगले दो सेकंड में भी चार मीटर, अगले दो सेकंड में भी चार मीटर, और ऐसे हर दो सेकंड में वो चार चार मीटर चले, यानी इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करे, तो ऐसे मोशन को हम यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं। ठीक है, जैसे मुझसे कोई कहे कि तुमको भाई एक सेकंड में एक मीटर चलना है, किसी ने बोला एक सेकंड एक मीटर, एक सेकंड फिर एक मीटर, एक सेकंड फिर एक मीटर, मतलब एक सेकंड में मैं एक एक मीटर चल रहा हूं, तो मैं मोशन तो कर ही रहा हूं, और मेरा मोशन कैसा हुआ, यूनिफॉर्म। क्यों? क्योंकि जितना टाइम मुझे दिया जा रहा है उतने टाइम में हर बार मैं सेम डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा हूं। ऐसा नहीं कि एक सेकंड में मैंने एक बार एक मीटर चला और अगले एक सेकंड में मैं चार मीटर चल जाता हूं, ऐसा नहीं। तो इक्वल इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल किया जाए तो ऐसे मोशन को यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं। तो एज द ऑब्जेक्ट, हमारा ऑब्जेक्ट क्या था, कार, है ना, तो कार ने इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल किया और ऐसे ही मोशन को हम क्या कहते हैं, uniform motion. Covers equal distances in equal interval of time, such motion is said to be uniform motion. अब आप ग्राफ से भी देख सकते हो। ग्राफ से कैसे देखेंगे, जीरो से वन सेकेंड। अब ये देखो एक्स एक्सिस है ग्राफ की, ये एक्स एक्सिस और ग्राफ का ये वाई एक्सिस।
इस एक्सिस पे हमने डिस्टेंस को प्लॉट किया है, यानी यहाँ जो वैल्यू होगी वो डिस्टेंस को बताएगी और यहाँ जो भी वैल्यू लिखेंगे वो टाइम को बताएगी, वो भी मिनट में। ठीक है, अब जीरो से वन एक मिनट, एक मिनट में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, जीरो से टेन यानी टेन मिनट। फिर वन से टू एक मिनट में, फिर दस से बीस यानी अगेन टेन किलो, टेन मीटर। तो यानी एक एक मिनट में टेन टेन मीटर ट्रेवल कर रही है कोई ऑब्जेक्ट, है ना। हर बार एक मिनट में कितना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, दस मीटर। देखो जीरो से वन एक मिनट, एक मिनट में दस, अगले एक मिनट में दस, अगले एक मिनट में भी दस, हर एक मिनट में दस दस मीटर ऑब्जेक्ट ट्रेवल कर रहा है। तो ऐसे मोशन को हम क्या कहेंगे, यूनिफॉर्म मोशन। तो ग्राफ देखकर भी समझ में आना चाहिए, है ना। जीरो से वन यानी कितना हुआ, एक मिनट, तो डिस्टेंस कितना हुआ, जीरो से टेन यानी टेन, वन से टू यानी डिफरेंस कितना आया, वन मिनट का, और यहाँ डिस्टेंस कितना ट्रेवल हुआ, टेन से ट्वेंटी यानी टेन का डिफरेंस आया। तो एक मिनट में टेन, एक मिनट में टेन, एक मिनट में टेन, यानी हर एक मिनट में ऑब्जेक्ट टेन मीटर ट्रेवल करता है। तो यानी मोशन कैसा हुआ, यूनिफॉर्म, क्योंकि टाइम इंटरवल भी सेम है और उसमें ट्रेवल किया गया डिस्टेंस भी सेम है। लेकिन अगर ऐसा ना हो तो मतलब मैं स्टार्टिंग वन मिनट में दस मीटर जाऊं और अगले वन मिनट में मैं पचास मीटर जाऊं, फिर अगले वन मिनट में केवल दो ही मीटर जाऊं, यानी मेरा टाइम इंटरवल तो सेम है लेकिन उस टाइम इंटरवल में डिस्टेंस जो ट्रेवल किया वो सेम नहीं है। तो ऐसा मोशन क्या हो जाएगा, नॉन यूनिफॉर्म मोशन, जैसा कि अक्सर हम करते हैं, है ना। शहरों में जा रहे हैं, कभी ज्यादा तेज चलते हैं, कभी धीरे चलते हैं। तो तेज चलेंगे तो हम ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे, धीरे चलेंगे तो कम डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे, है ना। तो जैसे शुरू के एक घंटे आप खूब रफ्तार में चल रहे थे, एक सौ बीस, हंड्रेड अपनी गाड़ी को चला रहे थे, तो अगर आप हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की गाड़ी रफ्तार से अपनी कार को चला रहे थे तो यानी एक आवर में आपने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, हंड्रेड किलोमीटर। यानी फिर ट्रैफिक आ गया, फिर बाद में एक घंटे बाद फिर ट्रैफिक आ गया। अब आप ट्रैफिक में सौ किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से गाड़ी नहीं चला पा रहे, your car speed is now fifty kilometre per hour. तो आपने अब अगले एक घंटे में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, फिफ्टी किलोमीटर। तो स्टार्टिंग वन आवर में हंड्रेड किलोमीटर, नेक्स्ट वन आवर में फिफ्टी किलोमीटर। तो टाइम इंटरवल तो सेम है, वन आवर वन आवर, लेकिन डिस्टेंस ट्रेवल एक जगह हंड्रेड किलोमीटर, एक जगह fifty kilometre, distance travel same नहीं है। ऐसे ही मोशन को नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे, जहां स्पीड बदले समझ जाओ नॉन यूनिफॉर्म मोशन। जैसे हम दौड़ते हैं, सुबह जॉगिंग करते हैं, स्टार्टिंग में थोड़ा धीरे धीरे वार्म अप करते हैं, फिर तेज दौड़ने लगते हैं, और जब एक्सरसाइज कंप्लीट करने हो वाली होती है, एक्सरसाइज कंप्लीट हो रही होती है तो थक जाते हैं, तो स्पीड वापस से कम हो जाती है। तो स्पीड का बढ़ना घटना, तो इस केस में क्या होता है, आप सेम डिस्टेंस नहीं ट्रेवल करते सेम टाइम में, आप अनइक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करते हो, ठीक है। तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में आप अनइक्वल डिस्टेंस यानी डिफरेंट डिस्टेंस ट्रेवल करो, तो ऐसे मोशन को हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं। बात समझ में आई? समझ में आ गई, ठीक है। और इस तरीके से आ, मैं आपको एक एग्जाम्पल से भी बता सकता हूं। देखो ये आपका ओरिजिन ओ, ठीक है। अब आप वन आवर में टेन किलोमीटर चलते हैं, अगले वन आवर में ट्वेंटी फाइव किलोमीटर और अगले वन आवर में एट किलोमीटर। तो ये यूनिफॉर्म मोशन हुआ कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन हुआ, आप ही बताइए। तो आपने देखा टाइम इंटरवल तो बराबर है, one hour one hour one hour, लेकिन डिस्टेंस जो ट्रेवल किया गया उस वन आवर में वो सेम नहीं है। स्टार्टिंग के वन आवर में टेन किलोमीटर चलना पड़ा, अगेन नेक्स्ट वन आवर में ट्वेंटी फाइव किलोमीटर, यानी ज़्यादा ट्रेवल किया आपने, ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया। और जो आपका तीसरा थर्ड आवर जो आखिरी एक घंटा है उसमें केवल आठ किलोमीटर चले, यानी स्लो चले। तो यानी कि आपका ये कैसा मोशन है, नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, है ना। और यही यूनिफॉर्म कब हो जाता, यही यूनिफॉर्म कब हो जाता, ये तब हो जाता जैसे यहां भी दस, यहां भी दस, यहां भी दस, तो one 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 ten ten ten, same time में सेम डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, तब ये यूनिफॉर्म हो जाता। क्लियर? तो आई थिंक आपको बहुत अच्छे से आज का ये जो पहला टॉपिक है मोशन चैप्टर का वो क्लियर हो गया, जिसमें हमने डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट को समझा स्ट्रेट लाइन में, और स्ट्रेट लाइन मोशन में यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और non uniform sorry uniform motion and non uniform motion को हमने क्लियर किया। तो अब नेक्स्ट वीडियो में आपको इस चैप्टर का अगला टॉपिक पढ़ने को मिलेगा, तो बने रहिए Sankalp Bharat Foundation YouTube platform पे। Bye Raghvendra sir, thank you so much.